दोस्तों, आज भारत के अंदर जी ट्वेंटी समिट शुरू होने जा रहा है। इस समिट के शुरू होने से पहले ही जो बिडेन भारत के अंदर पहुंच गए थे, जिसके बाद पीएम मोदी और जो बिडेन के बीच एक मीटिंग कंडक्ट की गई है और इस मीटिंग में इस बात को लेकर डिस्कस किया गया है कि जो भारत के अंदर F414 इंजन बनाया जाएगा और जो प्रीडेटर ड्रोन हमको मिलेंगे, इन दोनों को लेकर ही अब प्राइस नेगोशिएशन शुरू हो चुका है। इस प्राइस नेगोशिएशन के पूरे होने के बाद हमको ये पता चल जाएगा कि हमको एक इंजन की कीमत कितनी पड़ने वाली है और हमको इंजन की कितने प्रतिशत तक टेक्नोलॉजी एक्चुअल में मिलने वाली है। और ये कॉन्ट्रैक्ट इस साल के अंत तक या फिर 2024 के शुरुआत में साइन कर लिया जाएगा, जिसके बाद जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाया जाएगा और ये इंफ्रास्ट्रक्चर 2026 या फिर 2027 तक बनकर पूरा होगा, जिसके बाद भारत में इंजन बनने शुरू हो जाएंगे। और उम्मीद ये भी की जा रही है कि जब भारत के अंदर इंजन बनने शुरू हो जाएंगे, उसके एक साल बाद यानी कि 2028 तक ही इन इंजन की सभी टेस्टिंग पूरी कर ली जाएगी। साथ में आपको ये भी बता दें कि जितने भी इंजन भारत के अंदर बनाए जाएंगे, उन इंजन का इस्तेमाल केवल हम अपने फाइटर जेट में करने वाले हैं। इन इंजन का इस्तेमाल हम अपने एक भी प्रोटोटाइप में नहीं करेंगे, क्योंकि अमेरिका की तरफ से ऑलरेडी अपने कुछ संख्या में F414 इंजन भारत के अंदर भेज दिए गए हैं, जिनका इस्तेमाल हम अपने सभी प्रोटोटाइप में करने वाले हैं। दूसरी न्यूज MQ-9 रीपर यानी कि प्रीडेटर ड्रोन को लेकर है। भारत की डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से जो लेटर ऑफ रिक्वेस्ट अमेरिका को भेजा गया था, जिसमें 31 प्रीडेटर ड्रोन को लेकर बातचीत की गई थी, इस लेटर का जो बिडेन की तरफ से वेलकम किया गया है। प्रीडेटर ड्रोन की डील में हम 16 की संख्या में स्काई गार्डियन और 15 की संख्या में सी गार्डियन ड्रोनों को अमेरिका से खरीदने वाले हैं और इन ड्रोनों को लेकर भी अमेरिका और भारत के बीच नेगोशिएशन चल रहा है। और उम्मीद ये की जा रही है कि इस साल के अंत में या फिर 2024 के शुरुआत में अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन की डील को भी साइन कर लिया जाएगा। और जैसे ही ये नेगोशिएशन पूरा हो जाएगा, उसके बाद हमें एक्चुअल में पता चल जाएगा कि अमेरिका के प्रीडेटर ड्रोन की कीमत कितनी होने वाली है। प्रीडेटर ड्रोन को बनाने वाली कंपनी यानी कि जनरल एटॉमिक्स की तरफ से कई बार ये बात बताई गई है कि हम अपने ड्रोन के कई महत्वपूर्ण पार्ट्स को भारत के अंदर ही बनाएंगे। और अगर इस नेगोशिएशन के दौरान ऐसा कुछ होता है तो ये भारत के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी होने वाली है, क्योंकि इन पार्ट्स का इस्तेमाल फिर हम अपने ड्रोन में भी कर सकेंगे, जो लॉन्ग टर्म में भारत के लिए काफी बेनिफिशियल होने वाला है। आपको क्या लगता है कि हमको अमेरिका एक प्रीडेटर ड्रोन कितनी कीमत में देगा? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.